आओ साथियों, कहाँ पे फंसे पड़े हो? ये वीडियो क्यों नहीं देख रहे हो? ये वीडियो देखिएगा और ये वीडियो के माध्यम से आप भी इस ज़मीन को खरीद सकेंगे। और कहाँ पे ज़मीन है, कैसी ज़मीन है, कितनी सुंदर ज़मीन है, क्या इसका रेट है, पूरी जानकारी आपको आज इस छोटे से वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। दोस्तों, अगर ये वाली ज़मीन देख रहे हैं तो इसमें एक ऐसा भी बिजनेस कर सकते हैं जहाँ पर तीन महीने के लिए बिजनेस स्टार्ट होता है और तीन महीना आप यहाँ पर बिजनेस करके और अच्छा खासा यहाँ से पैसा भी अर्न कर सकते हैं। तो
तो दोस्तों, ये वाली ज़मीन आपको अगर पसंद आ रही है और इसे आप भी खरीदना चाहते हो तो खरीद सकते हो। आपके पास बजट होना चाहिए एक लाख रुपए प्रति बीघे के हिसाब से और ये इसका डिमांड भी है, यही है एक लाख रुपए प्रति बीघे से लेकर के और आप यहाँ पर पैंसठ बीघे फार्म में आप जितनी खरीदना चाहते हो उतनी ज़मीन भी खरीद सकते हो। पैंसठ बीघे का फार्म है और पैंसठ बीघा जो ज़मीन है तो ये देख सकते हो काफ़ी लंबा यहाँ पर प्लॉट है और कुछ में तालाब भी है और कुछ ऐसे ज़मीन खाली पड़ी हुई है और कुछ में काम चल रहा है। कुछ ज़मीन पे थोड़े से पता लगा है कोई बिजनेस भी स्टार्ट है और बिजनेस जो स्टार्ट है ये ये बिजनेस तो ऐसे मेरठ के हैं, यहाँ पर आए हुए हैं बंदे और ये लिए हुए हैं किराए पर यहाँ पर जी ये ज़मीन और किराए पर तीन महीने के लिए ज़मीन लेते हैं और तीन महीने का पेमेंट ऑलरेडी कर देते हैं और करने के बाद जो है ये अपना बिजनेस यहाँ पर कर करके और जो है अपना तीन से साढ़े तीन महीने के अंदर अंदर वापस रिटर्न चले जाते हैं। यहाँ से अच्छा खासा पैसा भी कमा ले जाते हैं। मतलब एक कहने का मतलब ये है कि जो है यहाँ पर गन्ना की ज़्यादा खेती होती है और गन्ना के थ्रू से जो है यहाँ पर एक बेर।
क्रेशर लगाया जाता है और क्रेशर के थ्रू से जो है इसकी यहाँ से भी पैसा अच्छा खासा वो बंदे कमाल भी ले जाते हैं। तो आप भी अगर ये ज़मीन खरीद लेते हैं और ख़रीदने के बाद जो है आप भी इसको अगर किराए पे देना चाहते हैं तो भी तीन महीने के लिए, चार महीने के लिए जो है ये बजट में आते हैं, बंदे आते हैं बाहर से और यहाँ पर अपना कार्य करने के लिए तो यहाँ पर बिजनेस चालू करते हैं। तीन चार महीने का जो पेमेंट होता है, जितना आपका सेट हो जाता है उतना पेमेंट आपको पेमेंट पहले कर देते हैं और जो है अपना ये काम स्टार्ट कर देते हैं। इनका काम ख़त्म होने के बाद जो है ये अपना यहाँ से आ, सामान वापस रिटर्न लिए चले जाते हैं और आपका फिर से खेत खाली हो जाता है। तो दोस्तों ऐसे करके यहाँ पर इस ज़मीन में जो है अभी बिजनेस चालू करवा सकते हैं। आपके पास जब बजट होना चाहिए एक लाख रुपए प्रति बीघे के हिसाब से और ये पैंसठ बीघे का फार्म है, इसमें आप जितनी ज़मीन लेना चाहोगे उतनी आप भी खरीद सकते हो। बीस बीघा ले सकते हो, दस बीघा भी ले सकते हो, यहाँ तक जो कि इस ज़मीन में एक बीघा भी ज़मीन जो है अपने नाम रजिस्टर करा सकते हो। आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर किस क्वालिटी की ज़मीन है और कहाँ पे ज़मीन है। अब ये डिटेल के साथ में हम बात करेंगे आप सभी लोगों से कि ये ज़मीन जो है इसका हम अब जो है बताने वाले हैं इसका डिटेल। तो इसके बारे में थोड़ा सा एड्रेस के बारे में जान लीजिएगा, फिर जो है खेत मालिक जी का मोबाइल नंबर कॉन्टैक्ट मिल जाएगा, उस पर आप जा करके भी पर्सनल बात कर सकते हैं। उससे पहले दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार मेहमान बने तो फिर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाली घंटी दबाकर ऑल कर लीजिएगा। ऐसी प्रॉपर्टी से संबंधित जानकारी लेने के लिए आपको इस वाले चैनल पर वीडियो देखने को मिलते रहते हैं।
और दोस्तों अगर वीडियो को लाइक नहीं किया गया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर किसी प्रकार की खुद की अगर प्रॉपर्टी को सेल भी कराना चाहते हैं तो उसे जो है 30 से 40 सेकंड का एक वीडियो बना करके हमारे डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सएप नंबर आपको देखने को मिल जाएगा, उस पर सेंड कर दीजिएगा। सेंड करने के बाद जो है अपना डिमांड लोकेशन एड्रेस भी बता दीजिएगा। बताने के बाद हम जो है आपका वीडियो बना करके और इस bikau jameen प्राॅपर्टी यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर देंगे। इसका कोई चार्ज कोई भी आपको नहीं देना होगा। खेत में देख सकते हैं लगभग जो है बीस बोरिंग है, पैंसठ बीघे खेत में बीस बोरिंग है, कुछ कैप्टी है यहाँ पर, कुछ पाँच बोरिंग है, कुछ जो है यहाँ पर पक्की बोरिंग भी हैं। तो ये जो ज़मीनें हैं तो पानी इसलिए यहाँ पर इतनी बोरिंग कराई गई थी क्योंकि यहाँ पर जो है ये इसमें बहुत ऐसे बिजनेस थे और कहीं पर जो है टंकी देखते देखे होंगे कि पेपरमिंट वाली, वहाँ पर उसके लिए एक जो है बोरिंग का ज़रूरी काम होता है कि मतलब उसको जो है चौबीस घंटे में चौबीस घंटा भी पानी उसको आवश्यकता पड़ सकती है, इसीलिए जो है बोरिंग करवाई जाती है। उसी कारण के हिसाब से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बिजनेस थे और बिजनेस कुछ हट चुके हैं और कुछ अभी इस वक्त भी बिजनेस लगे हुए हैं। तो आप भी खरीद सकते हैं इस ज़मीन में एक बीघा ज़मीन, और आप अगर पाँच बीघा लेना चाहते हैं तो पाँच लाख पैंसठ बीघा का टोटल खरीदना चाहते हैं। एक जने के पर रजिस्टर है, वो रहने वाले हैं उन्नाव जिला के। इनकी ज़मीन फंसी हुई जिला सीतापुर के अंतर्गत में।
और
तो ये ज़मीन जिला सीतापुर अंतर्गत में खरीदे थे, लगभग आज के 20 वर्ष पहले ज़मीन को लिए थे और पक्की रजिस्ट्री के नाम पर ये करवाए थे और यहाँ पर तब से बिजनेस चला रहे हैं और आज इनको पड़ी है पैसों की आवश्यकता। तो ये यहाँ पर अपनी ज़मीन को सेल करा करके उन्नाव ज़िले में इनको ज़मीन मिल रही है या फिर कोई दूसरा वहाँ पर प्लॉट लेना चाहते थे, कुछ बारे में बात हुई थी तो वो ज़मीन वहाँ पर वो सिलेक्ट कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर ज़मीन को हटाना चाहते हैं। काफ़ी लंबी दूरी है उन्नाव से यहाँ, लगभग ये ज़मीन जो आप देख रहे हैं तो ये बिसवां तहसील से ही रजिस्टर की जाएगी। लगभग बिसवां तहसील से 12 किलोमीटर दूरी पर आपको एक रउआपुर गांव देखने को मिल जाता है और रउआपुर गांव से लगभग ये आधा किलोमीटर दूरी पर ज़मीन आपको देखने को मिल जाती है। लंबा प्लाट है और लंबा फार्म है, लगभग गांव से नज़दीक ही थोड़ी दूर बाद जो है प्लाट चालू हो जाता है और यहाँ इस रोड पर तक आते आते आधा एक किलोमीटर हो जाता है। लंबा प्लॉट है। तो ऐसी बात है दोस्तों, ये ज़मीन आपको अगर पसंद आ रही, खरीदना चाहते हैं तो फिर खरीद सकते हैं। आपके पास बजट ही वही होना चाहिए एक लाख रुपए प्रति बीघे का, और ये वाली ज़मीन को आप अपने नाम सेल करा सकते हैं। बिसवां तहसील से पक्की रजिस्ट्री के साथ में इस ज़मीन को खरीद सकते हैं। ज़मीन पे कोई झगड़ा कोई मुकदमा नहीं होने वाला। राम प्रसाद गडरिया जी की ये ज़मीन शानदार भूमि है और इसको आप भी खरीद सकते हैं। जिला उन्नाव के रहने वाले, इनका मोबाइल नंबर हम अपने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है, जा करके भी इनसे पर्सनल बात कर सकते हो। और दोस्तों बात करने के बाद इनसे कागज़ भी देख सकते हो। कागज़ सुरक्षित हैं, पैंसठ बीघे का फार्म है और इसको आप भी खरीद सकते हो। तो दोस्तों तब तक के वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और आपको अगर कोई सा कन्फ्यूजन आ रहा है, नहीं बात हो पा रही है, कोई सी दिक्कत है, तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में एक हमारा land for sale के नाम से जीमेल दिया है और हम चैट वहीं पर करते हैं, बातचीत
वहीं पर करते हैं अपने land for sale जेएमएल के ज़रिए से। बाकी व्हाट्सएप नंबर ढील देते हैं, व्हाट्सएप नंबर के थ्रू से जो है हम केवल प्रॉपर्टी को सेल करवाते हैं। बाकी बात करते हैं, ज़मीन अगर ख़रीदना है तो फिर हमसे land for sale पे हमारे संपर्क करिएगा, उस पर अपना एक मोबाइल नंबर भी ऐड कर दीजिएगा। हम आपको कॉल वापस रिटर्न करके बात करते हैं और बात करने के बाद आपको अगर ज़मीन अच्छी लग जाए तो आप अगर देखने की कोशिश करेंगे तो हमसे संपर्क करके फिर एक मोबाइल नंबर ऐड कर देंगे, जिस नंबर से कॉल आएगा और उस मोबाइल के नंबर से बात करके हमसे पर्सनल और आ करके भी इस ज़मीन को देख सकते हैं। हम यहाँ पर मौजूद हैं, दिखा भी सकते हैं। और लगभग हमारे वहाँ से ये ज़मीन की बात करेंगे तो लगभग 35 से 40 किलोमीटर दूरी पर है। तो अगर 35 से 40 किलोमीटर दूरी का आपको पेट्रोल भी सिर्फ देना होता है और आप अगर पेट्रोल दे देंगे तो हम आपको जो है ये वाली ज़मीन दिखा देंगे और डायरेक्ट टू डायरेक्ट भी खेत मालिक से संपर्क करेंगे, साथ में कागज़ भी वहीं पर दिखाने की कोशिश भी कर देंगे। आपको भी अगर अच्छी लगी है और ख़रीदना चाहते हो तो तुरंत से हमारे land for sale पे आइएगा और हमसे बात करिएगा। इस ज़मीन को आप बिल्कुल ख़रीद सकते हो, ये मौका है, पहला मौका है और ऐसे मौका बहुत कम मिलते हैं। तो इसलिए हम कहते हैं कि आप अगर 5 लाख रुपए का बजट है आपके पास, 5 बीघा खरीद सकते हो। 1 लाख रुपए का बजट है, 1 बीघा खरीद सकते हो। 65 बीघे का फार्म है आपके पास, जितना बजट है उतनी आप इसमें ज़मीन खरीद सकते हो। वैसे तो हम जो है खेत मालिक जी का मोबाइल नंबर ऐड कर देते हैं, उस पर जा कर के भी पर्सनल बात कर सकते हो, लेकिन उनका जो मोबाइल नंबर रहता है हम सिर्फ अपने वीडियो में 20 से 25-30 मिनट के लिए अलाउ रखते हैं, क्योंकि खेत मालिक जी यही हमेशा बोलते रहते हैं कि भाई फ़ोन बहुत काफ़ी आ जाते हैं, तो इसलिए हम खेत मालिक जी का मोबाइल नंबर सिर्फ 20 से 25-30 मिनट के लिए अलाउ रखते हैं और उसके बाद हटा देते हैं। तो दोस्तों इसीलिए कहते हैं अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे यही होगा कि जैसे वीडियो आएगा नोटिफिकेशन आपको मिलेगी और आपको जो है डायरेक्ट खेत मालिक जी का मोबाइल नंबर मिल जाएगा। उस पर भी जो है 20 से 25 मिनट के अंदर अंदर मोबाइल नंबर रहता है, उस पर जा कर के भी संपर्क कर सकते हो। इसीलिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर सब्सक्राइब नहीं किए हो। और तब तक के धन्यवाद। और हमसे जो है बात करने के लिए हमारे land for sale जेएमएल पे हमसे संपर्क कर सकते हैं।